Hello friends, welcome back to my channel master crafter. Friends, आज के वीडियो में हम एक बहुत ही सिंपल और ट्रेंडिंग डिज़ाइन बना रहे हैं। तो आज हम ये वी शेप में डिज़ाइन बनाएंगे जो हम ब्लाउज़ पर बना रहे हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो इसके लिए ये मैंने ब्लाउज़ पीस लिया है, ये साड़ी का पीस है इसलिए इसकी लंबाई चौड़ाई ज़्यादा है। तो इसकी स्लीव्स मैं एल्बो तक रख रही हूँ। और ये हमारा लाइनिंग पीस है जो हमेशा मैं कॉटन का लेती हूँ और ये भी एक मीटर ही है। ये मैंने दोनों पीस को डबल फोल्ड करके रख लिया है। नीचे बैक पार्ट है और ऊपर ये फ्रंट पार्ट है। फ्रंट पार्ट को मैंने आधा इंच एक्स्ट्रा रखा है। और अब इसका शोल्डर देख लेते हैं। तो इसका शोल्डर मैंने सेवन इंच लिया है और आर्म होल भी सेवन इंच पर ही है। इसके बाद इसका चेस्ट देखते हैं। तो इसका चेस्ट थर्टी सिक्स इंचेस है, जिसका मैंने फोर पार्ट लिया है और टू इंचेस में प्लस किया है मार्जिन के लिए। और अब सीधी लाइन ड्रॉ कर लेते हैं। इसके बाद आर्म होल को शेप देंगे और फ्रंट की शेप भी देंगे। इसके बाद इसका नेक देखते हैं। तो इसका नेक मैं थ्री इंच ले रही हूँ। और ये बैक नेक है एक इंच पर। फ्रंट नेक की लेंथ मैंने एट इंच रखी है, इस तरीके से तिरछा मार्क करके, और एक लाइन ड्रॉ कर देंगे और इसमें हम हल्का सा कर्व देंगे। आप चाहें तो इसको ऐसा ही रख सकते हैं और इसको आप डीप भी रख सकते हैं ज़्यादा। बैक नेक पर मैंने ये राउंड शेप लगा दिया है। इसके बाद वेस्ट पॉइंट देखते हैं जो मैंने टेन इंच पे लिया है और नीचे ये थ्री पॉइंट फाइव पर टू इंच का इसमें गैप रहेगा और तीनों पॉइंटों को मिला देंगे क्योंकि हम ये प्रिंसेस कट बना रहे हैं। इसके बाद इसमें शोल्डर पर हाफ इंच डाउन करेंगे और अब इसकी कटिंग कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम बैक पार्ट कट करेंगे और फ्रंट भी कर लेते हैं। तो ये मैंने दोनों पार्ट की कटिंग कर ली है। इसके बाद हम स्लीव्स बनाएंगे। तो स्लीव्स के लिए ये मैंने फैब्रिक को फोर फोल्ड कर लिया है स्लीव्स हम एल्बो तक रखेंगे। तो सबसे पहले हम ऊपर से थ्री इंच पर मार्क करेंगे और एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे। और इसके बाद यहाँ से थ्री इंच पर इसका कैप रहेगा। और अब इसके आर्म होल की लेंथ देखते हैं, जो सेवन इंच है। टू इंच का इसमें मार्जिन है तो ऊपर से इस तरीके से शेप देंगे और नीचे देख लेते हैं। स्लीव्स की लेंथ मैंने साढ़े तेरह इंच ली है। यहाँ से ये फाइव इंच और टू इंच का इसमें मार्जिन है। आप चाहे तो कम भी कर सकते हैं। नीचे स्लीव्स मार्जिन कम रखें तो भी चल जाएगा। तो ये हमारे स्लीव्स की भी कटिंग हो गई है। इसके बाद सेंटर में हम मार्क कर लेंगे। और अब इन सारे पार्ट को हम मेन फैब्रिक पर कट कर लेते हैं। तो ये मैंने सबको मेन फैब्रिक पर कट कर लिया है। ये हमारी स्लीव्स हैं। अब इन सब की stitching स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम बैक पार्ट को स्टार्ट करेंगे। तो बैक पार्ट में मैंने मेन फैब्रिक को सीधा रखा है और उसके ऊपर लाइनिंग पीस को। इसके बाद नीचे हम सिलाई लगा लेंगे और नेक पर और इसको पलट लेंगे। बैक पर आप चाहें तो डिज़ाइन भी बना सकते हैं, लेकिन मैं इसको सिंपल ही रख रही हूँ। इसके बाद फ्रंट पार्ट देखते हैं। तो फ्रंट पार्ट में मैंने मेन फैब्रिक को सीधा रखा है और उसके ऊपर लाइनिंग पीस को रखा है और इसको पलट देंगे। हम इसको फ्रंट ओपन बना रहे हैं, इसलिए हम सेंटर से इसको कट करेंगे और स्लीव्स पर भी हम स्लीव्स को हम सीधा रख रहे हैं मेन फैब्रिक को और उसके ऊपर लाइनिंग पीस रखेंगे और इसमें हमें नीचे सिलाई लगानी है और पलट लेना है। ये मैंने सारे पार्ट पर सिलाई लगा ली है और सबको पलट लिया है। ये हमारा बैक पार्ट है और ये फ्रंट पार्ट। तो इस पर हम ये साइड में सिलाई लगा लेते हैं और सेंटर में कट कर लेंगे। और ये मैंने स्लीव्स भी रेडी कर दी है। तो इसको हम सिलाई लगा लेते हैं और फिर हम दोनों पार्ट के शोल्डर ज्वाइन करेंगे। तो ये मैंने फ्रंट पार्ट को इस तरीके से रेडी कर लिया है। अब हम इसमें सेंटर से कट लगाएंगे और आई हुक की पट्टी लगाएंगे उसमें। ये इस तरीके से वी शेप आएगा। तो ये मैंने आई हुक की पट्टी भी रेडी कर ली है और शोल्डर भी ज्वाइंट कर लिए हैं।
अब इसमें स्लीव्स अटैच कर लेते हैं। ये मैंने स्लीव्स भी अटैच कर दी है इसमें और पीछे हम डाट लगा लेंगे बैक पर और इसके बाद हम इसमें फिटिंग लगाएंगे। तो इसकी वेस्ट थर्टी इंचेस है, उसका हम फोर पार्ट लेंगे और सिलाई लगा लेंगे। तो अब मैं इसका फाइनल लुक आपको दिखाती हूँ। तो ये इस ब्लाउज़ का फाइनल लुक है। इस तरीके से इसका नेक आएगा। आप चाहें तो इसको डीप भी रख सकते हैं और आजकल ये बहुत ज़्यादा ट्रेंड कर रहा है। इसको सिल्क की साड़ी पर या बनारसी साड़ी पर बहुत ज़्यादा पहनते हैं। इस तरीके से इसकी फिटिंग आई है। तो फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइए और सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल master crafter को। साथ ही बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिए जिससे आपको आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नए डिज़ाइन के साथ। तब तक के लिए बाय, टेक केयर।